हेलो दोस्तों नमस्कार मेरा नामने सुचिन पुमारा आप लोग देख रहे है ओड़ी टेक्निकल दोस्तों रियल्मी 7i को इंडिया के अंदर अगने मैंने लॉंच किया जाने वाला है और यह रियल्मी की तरफ से काफी दमदार स्मार्टफून होने वाला है तो आज के इस वीडियो में रियल्मी 7i के स्पैसिफिकेशन प्राइज और इसको इंडिया के अंदर कभ लॉंच किया जाएगा साज इडियल आज के इस वीडियो में आपको मिलने वाली है लेकिन उससे पहला अगर आप लोग ने चैनल को सब्स्राइब लेक जाए तो चैनल को सब्स्राइब कर लीजिये और इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और इस वीडियो सेर कर दीजिए दोस्तों साब फेस्बुक पर वाटसबब और ट्वेटर realme 7i डमदार स्मार्टफोन है realme की तरफ से और इस smartphone की जो Specification है वो price को देखते वे काफ़ी अच्छे Specification है काफ़ी सचता Prop ौइज रखा गया है Scratch realme 7i के specification के बारे में बात करें तो में आपको 6.50 press HDplace realme 7i ही देखने को मिलेगा इसके साथ आपको Qualcomm Snapdragon 662 SoC का आपको प्रोसेसर देखने को मिलेगा साथ में आपको 5000 mAh की बैटरी इसके साथ आपको 18W का Fast Charging Sport देखने को मिलेगा Rear Mounted Fingerprint Sport भी आपको Realme 7i में देखने को मिलेगा Android 10 पर यह स्मार्टफोन स्पोर्ट करेगा और आपको इस स्मार्टफोन के इंदर दो वरियन्स देखने को मिलेंगे आपको 4GB RAM प्लस में 64GB ROM 4GB RAM प्लस में 168GB ROM और इस स्मार्टफोन में आपको दो कलर Fusion Blue और Fusion Green कलर आपको देखने को मिलेंगे Realme 7i के कैमरा सेट अप के बारे इन बात करें तो इस smartphone में आपको quad rear camera setup पीछे के चलब देखने को मिलेगा जहाँ पर आपको 64 megapixel का main camera मिलने वाला है इसके बाद आपको 8 megapixel प्लस में, 2 megapixel प्लस में, 2 megapixel के sensor आपको देखने को मिलेंगे selfie camera realme 7i में आपको 16 megapixel का मिलने वाला है और इस smartphone को इंडिया के अंदर साथ October को launch किया जाएगा इसके price के बारे में बात करें तो इसका price 15 या 16 रुपे के बीच में हो सकता है वैसे आप लोग हमें बताएगा कि realme 7i के जो price है वो कितना होना चाहिए वो आप हमें नीचे comment section में comment करके उताएगा तो दोस्तो इस वीडियो अपने दोस्तों साथ कर दीजिये Facebook पर WhatsApp पर Instagram पर दोस्तों आज के वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद